जय हो दोस्तों, जय हिंद। आपके सामने डिवीजन ऑफ क्यूब के फॉर्मूलाज मैंने शॉर्ट में भी बताए थे, आपके सामने एक बार हैं, इनको आप नोट कर लीजिए, जो आने वाले सवालों में मैं यूज़ करके दिखाऊंगा किस तरह से ये फॉर्मूला आए हैं और किस तरह से इनका यूज़ होता है। इसके अलावा डाइस के पूरे क्वेश्चंस जो पिछले हफ्ते मैंने पिछले वीडियो में आपको बताए थे उसके कठिन प्रश्न बताऊंगा। इसके अलावा कुछ घन के भी सवाल बताऊंगा जो कि आए हुए सवाल है। कठिन सवालों की सीरीज़ है, चालीस वीडियो, चालीस वीडियोस में पूरे मैथ्स का सिलेबस कंप्लीट करूंगा। पूरी वीडियो में बने रहिएगा, शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपके सामने मैंने एक साथ दो सवाल लिखने के लिए सेटअप अच्छे से बना लिया है, क्योंकि आपको पता है, देखिए पसीना, ठीक है, तो पंखा इसलिए नहीं चलाता हूँ कि आप लोगों को ज़्यादा आवाज़ ना आए, एसी मेरे पास है नहीं। छोटा सेटअप है बच्चों, मेहनत कर रहा हूँ, पसंद आता है पहले पूरा वीडियो देख लो, पसंद आता है तो ही लाइक सब्सक्राइब करिएगा, लोगों तक मुझे पहुँचाएँ, ठीक है। तो सबसे पहले सबसे हल्के सवाल के साथ शुरू किया है, लेकिन ये सवाल की लैंग्वेज होती है, अगर आप लैंग्वेज ठीक से नहीं पढ़ोगे आपका सवाल गलत हो जाएगा। ये ऑप्शंस लिख दिए हैं मैंने और ये एनटीपीसी में आया हुआ सवाल है, ठीक है। एक घन को इस प्रकार पेंट करना है कि साथ में लगने वाली भुजाओं का रंग एक जैसा ना हो। ये ना हो पढ़ना आपको बहुत ज़रूरी है। बहुत से बच्चे पढ़ लेते हैं फटाफट कि भैया हाँ सबसे कम कौन सा है, सबसे ज़्यादा कितने क्या है, लेकिन ना पढ़ना ज़रूरी है कि एक सा नहीं होना चाहिए। जैसे ये और ये यहाँ पे मिल रहा है तो इन दोनों का कलर एक सा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये और ये मिल रहा है यहाँ पे, यहाँ से भी मिल रहा है, यहाँ से भी मिल रहा है, तो इसका और इसका कलर एक सा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इन्होंने कहा है एक जैसा ना हो, कम से कम कितने रंग चाहिए, समझ में आ रहा है? यानी कि जो साथ में मिलने वाली सतह है उनका कलर अलग होना चाहिए। वैसे तो कितनी सतह दिख रही हैं आपको, एक, दो, तीन, चार, इधर वाली है ये, और ये सामने वाली और पीछे वाली छः सतह दिखती हैं। तो आप छः कलर भी लिख सकते हैं बहुत से बच्चे, लेकिन वो सही आंसर नहीं होगा। इन्होंने कहा है कम से कम कितने रंग चाहिए, तो आप समझो अगर मैंने ऊपर एक कलर ला-, डाल, डाल दिया और वही वाला कलर मैंने नीचे डाल दिया, तो ये एक दूसरे से मैच तो नहीं करेंगे, ना ही मिल रहे हैं। इसी तरह से इस साइड में मैंने नंबर टू का कलर डाला, यहाँ पे नंबर टू कलर डाल दिया, तो ये दोनों साइडें भी एक दूसरे से टच नहीं करेंगी। और एक मैंने सामने की तरफ डाल दिया और एक पीछे की तरफ डाल दिया, ठीक है। वहाँ पर कौन सा डाला, थ्री नंबर का। तो कितने कलर हमने यूज़ करे, तीन कलर। कम से कम हमें कितने कलर चाहिए बच्चों, तीन कलर चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन है, सरल है, देखते ही आप कर सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये आया हुआ क्वेश्चन है, इसमें आपका पहला सूत्र जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया है उसका यूज़ होगा। ये कह रहा है कि एक नौ सेंटीमीटर भुजा वाले घन को तीन सेंटीमीटर भुजा वाले छोटे घनों में काटा गया। छोटे लिखना भूल गया हूँ मैं, छोटे घनों की संख्या बताइए। तो मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया था स्मॉल एन निकालने का, मैंने बताया था बड़े घन की भुजा, यानी कि बड़े घन की भुजा नौ और छोटे घन की भुजा तीन, अपॉन में करेंगे तो इसको काटेंगे तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री आ जाएगा। और कैपिटल एन पूछा है, घनों की संख्या, घनों की संख्या क्या होती है बेटा? कैपिटल एन होती है। कैपिटल एन क्या होता है? एन क्यूब, एन की पावर थ्री, तो थ्री की पावर क्या हो जाएगी? थ्री। इसका मतलब क्या होता है? थ्री थ्री ज़ा नहीं करना होता है, तीन की तीन बार गुणा करनी है, इसका मतलब यही तो होता है, सभी को पता है। तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, कितनी हो जाएगी छोटे घनों की संख्या? सत्ताईस। आपका मैच कर रहा है आंसर, यहाँ पे भी आंसर मैच कर रहा है, दोनों सवाल समझ में आ गए। कॉन्सेप्ट ऐसे ही धांसू कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, फटाफट सवाल करोगे। अगले सवाल पे चलते हैं। अगले सवाल कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, एक बड़े घन को 125 घनों में बांटा गया, छोटे घन की एक भुजा दे रखी है चार सेंटीमीटर की, तो बड़े घन की भुजा बताओ। अब उल्टा अब चलना है आपको, सब चीज़ों में उल्टा चलना है। यहाँ पर नंबर दिया हुआ है 125 घनों में बांटा गया है, इसका मतलब ये क्या है? कैपिटल एन है, और कैपिटल एन क्या होता है? एन क्यूब। तो ये क्या दिया हुआ है? 125। तो एन कितना होगा बेटा? इसका घनमूल निकालना पड़ेगा 125 का। 125 का घनमूल कितना होता है? पाँच, क्योंकि फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव। तो एन हमारे पास निकल के आ गया, और आपको पता है एन बराबर क्या होता है? बड़े घन की भुजा बटा छोटे घन की भुजा, यही तो होता है। तो एन हमारा कितना है? फाइव। बड़े घन की भुजा हमें पूछी गई है, एक्स मान लो, और छोटे घन की भुजा में क्या दे रखी है? चार। तो x बराबर क्या होगा? पाँच गुणे चार बराबर बीस सेंटीमीटर, यानी कि ये है आपका आंसर। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन बहुत इजीली समझ में आ गया होगा, उल्टा चलना था इसमें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीले रंग के घन को 27 छोटे घनों में बांटा गया, ठीक है। ये नंबर दे रखा है हमें एन, कैपिटल एन दे रखा है। कितने घन ऐसे होंगे जिनको केवल एक सतह, जिनकी केवल एक सतह रंगी हुई होगी? इसका भी आपको पता है, सबसे पहले आप एन निकाल लो। कैपिटल एन बराबर क्या होता है? एन क्यूब, जो कि हमारा 27 है। तो स्मॉल एन कितना होगा? इसका घनमूल तीन, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस। अब जब एक सतह रंगी हुई है, एक सतह रंगी हुई है बेटा, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है आपको पता है? इसका फॉर्मूला होता है एन माइनस टू, पहले भी मैंने दे रखा है, उसको लिखना है आपको, ठीक है। एन माइनस टू का होल स्क्वायर एन माइनस टू का whole square multiplied by six. इसको आप करिए, थ्री माइनस टू का whole square multiplied by six, N की एन का वैल्यू रख दिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। थ्री माइनस टू कितना होता है, वन का स्क्वायर इंटू टू सिक्स, तो वन का स्क्वायर तो वन ही होगा इंटू सिक्स, तो आपका आ जाएगा छः। छः सतह ऐसी होंगी जो कि सिर्फ एक तरफ से रंगी हुई होगी। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन पसंद आ रहे होंगे। पसंद आ रहे हैं तो बच्चों प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब बनता है सर का। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अब ये आए हुए डाइस के और घन की संख्या ज्ञात करने के दो सवाल हैं, ये भी मैंने सोचा कि बोनस आपको बता दूं। यहाँ पर आपको जब ये ऐसा आएगा, जब आपको दिख रहा है कि आपके जो हैं ये कॉमन दिख रहे हैं आपको। अब देखिए आपको दो चीज़ें यहाँ कॉमन है, एक तो ये फोर कॉमन है और एक सिक्स कॉमन है। देखो है फोर और सिक्स कॉमन है। जब आपके दो कॉमन आ जाते हैं तो आप इसको क्लॉकवाइज घुमाएंगे नहीं, जबकि ये स्टैंडर्ड नहीं है, जनरल डाइस है, क्योंकि यहाँ किसी का भी योग कर कर सिक्स और वन, यहाँ सेवन आ रहा है लेकिन यहाँ नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या देखना है, एक के विपरीत कौन सा नंबर आएगा। जब आपके दो कॉमन है तो जो कॉमन नहीं है वही एक के विपरीत आएगा, यानी एक के विपरीत क्या आएगा, पाँच आएगा। इजी, देखते ही समझ जाओगे। अब इन ऐसे करके जो आता है इसमें घनों की संख्या जब पूछते हैं तो क्या करना होता है, चाहे आप ऊपर से लेके चलो चाहे नीचे से लेके चलो, कोई फ़र्क नहीं है। नीचे आप देखो कितने हैं, वन टू थ्री फोर, तो पहले लाइन में चार हैं तो चार गुणा एक कितना हो गया बेटा, चार हो गया। दूसरी लाइन में कितने हैं, तीन, तीन गुणा दो, दूसरी लाइन में छः हो गए। तीसरी लाइन में कितने हैं, दो, दो गुणा तीसरी लाइन यानी कि फिर से छः, और ऊपर चौथी लाइन में एक है, एक गुणा चार, चौथी लाइन, ये लाइन है, ठीक है, चार। इन सबको अगर आप प्लस करोगे, छः और चार दस, छः और चार दस, आपका आ जाएगा बीस, यानी कि इसमें घनों की संख्या कितनी है, बीस है। एक धांसू और धाकड़ क्वेश्चन लास्ट में मैं आपको करा रहा हूँ, देखिए। आज बहुत ही रात हो चुकी है वीडियो बनाते बनाते, इस वीडियो में आपको थोड़ा लाइट का दिख रहा होगा। लास्ट टू क्वेश्चन है बच्चों, देखो ध्यान से। ये वाला जो क्वेश्चन है आया हुआ है, ये भी आया हुआ है, दोनों ही 2016 एनटीपीसी के क्वेश्चन हैं। एसएससी में ये वाला पूछा गया था फिर से। तो यहाँ पर आप इस क्वेश्चन को दो तरह से कर सकते हैं, मैं दोनों ही तरह से आपको दिखा दे रहा हूँ, आपको जो पसंद आए आप उससे कर सकते हो, ठीक है। एक तो इन दोनों में आप कॉमन देख सकते हो, इन दोनों में आप क्या देख सकते हो, कॉमन विधि से देख सकते हो। यहाँ देखो आप एक और चार कॉमन है, यहाँ भी एक और चार कॉमन है, तो छः के ऑपोजिट क्या आएगा, दो, और दो के ऑपोजिट क्या आएगा, छः। अब हम देखते हैं हमारा जो सेकंड मेथड है उससे भी हम कर सकते हैं क्या, इसमें और इसमें है सेकंड मेथड, ठीक है।
इसमें आप क्या करोगे, एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे इसको, एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे। एंटी क्लॉकवाइज घुमाने का एक तरीका भी है बच्चों, कोई एक संख्या आप कॉमन देख लो, इन दोनों में एक संख्या कौन सी कॉमन है, सिक्स कॉमन है, तो सिक्स से ही घुमाओगे। तो सिक्स के बाद क्या आएगा, फोर, फोर के बाद क्या आएगा, वन, इसमें क्या आएगा, सिक्स के बाद क्या आएगा, थ्री, थ्री के बाद क्या आएगा, फाइव। इसका मतलब आपके एक डाइस में कितने होते हैं बेटा, कितने फलक होते हैं, कितने आ, क्या कहते हैं उसे, फेसेस होते हैं, छः फेसेस होते हैं, जिसमें से आपको छः नंबर, पाँच नंबर मिल चुके हैं, एक दो तीन चार पाँच, one three four five six. कौन सा नंबर नहीं मिला, सिर्फ दो, यानी छः के ऑपोजिट क्या होगा, दो, क्योंकि ये तो चार के ऑपोजिट तीन है, एक के ऑपोजिट पाँच है, तो छः के ऑपोजिट क्या होगा, दो, छः के ऑपोजिट क्या होगा, दो, दोनों से ही आपके दो निकल रहे हैं, यानी दो के ऑपोजिट आपका आंसर क्या आ जाएगा, six is your answer. Last question आज की वीडियो का बेटा, इसमें मैंने आपको बताया था अल्टरनेट विधि। अब आप वन से शुरू करना चाहोगे, इसीलिए इस सवाल में क्वेश्चन बनाने वालों ने वन से नंबर दिए हैं, ठीक है, एक से नंबर यहाँ पर शुरू करें हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखो, अगर आप देखना चाहोगे कि वन से शुरू अगर करोगे तो वन से ये जुड़ा हुआ नहीं है, तो वन के बाद फोर आप लोगे, लेकिन वो गलत है। आपको सबसे पहले बीच वाला जो ये लाइन दे रखी है, एक हॉरिजॉन्टल जो है ये कॉलम बना हुआ है, इसमें आपको पहले करना है, ये वाले बाद में आएंगे। टू के अपोजिट कौन सा आएगा अल्टरनेटिव, फोर, थ्री के अपोजिट क्या आएगा, फाइव, और बचा क्या, वन और सिक्स, ये दोनों अपोजिट होंगे। हमें पूछा है टू के अपोजिट, तो टू के अपोजिट हमारा आएगा four. What is your answer, four is your answer. बेटा पंखा ना चला के इसलिए मैं वीडियो बनाता हूँ जिससे कि वॉइस आपको बिल्कुल क्लियर आए। तो मैं उम्मीद करता हूँ इसका और मेरे को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाओ बच्चों, ठीक है। हमारी सब्सक्राइबर बेस अभी हम लोग वन थाउजेंड क्रॉस कर चुके हैं, लेकिन अभी कम है, तो उसको बढ़ाओ, लोगों तक मुझे पहुंचाओ। मैं चाहता हूं सभी बच्चों की तैयारी अच्छी हो, मेरी भी तैयारी अच्छी हो आप लोगों के सपोर्ट से। तो सपोर्ट मी। जय हिंद, thank you.